YouTube channel Khushi Education. आज के इस वीडियो में सेल बायोलॉजी से एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ जो नाइन टू ट्वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है। ये longquestion है, शॉर्ट में भी आ जाता है। तो चलिए समझते हैं। जैसे कि आप देख ही रहे हैं केंद्रक यानी कि Nucleus. स्टार्ट करते हैं। केंद्रक जो होता है वो केंद्रक कोशिका का एक सबसे महत्वपूर्ण भाग है, यानी कि जो सेल होती है सभी जंतु पादपों में यानी कि पौधों में जो कोशिकाएं पाई जाती है उन्हीं के अंदर एक ऑर्गन होता है जो होता है Nucleus यानी कि केंद्रक, जैसे डायग्राम में भी दिखा रखा है। इसे ही इसे सूक्ष्मदर्शी यानी कि माइक्रोस्कोप के द्वारा देखा जा सकता है। केंद्रक जो होता है, केंद्रक की जो खोज है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आ जाता है सर्वप्रथम रॉबर्ट ब्राउन ने देखा था, यानी कि केंद्रक को जो सबसे पहले है वो रॉबर्ट ब्राउन ने देखा था। और जो कोशिका है यानी कि सेल है उसकी खोज किसने की थी, तो रॉबर्ट हुक ने की थी। ये आपको याद रखना है। सामान्यतः कोशिका में केवल एक ही केंद्रक पाया जाता है, यानी कि जो कोशिकाएं होती है उनमें केवल एक ही केंद्रक पाया जाता है, परंतु कुछ कोशिकाओं में एक से अधिक केंद्रक भी पाया जाता है। ध्यान रखना है, जैसा कि पैरामीशियम में दो केंद्रक पाए जाते हैं। जो कोशिका होता है इसे जो केंद्रक है कोशिका का ब्रेन भी कहते हैं, क्योंकि 80% प्रोटीन का बना होता है और 10% डीएनए और, और एंजाइम्स वगैरह ये पाए जाते हैं इसमें। ये डायग्राम समझ लेते हैं Nucleus का, केंद्रक का। ये अच्छे से मैंने डायग्राम बना रखा है। ये देखिए, इसमें जो ये धागेनुमा संरचना है ये डीएनए क्रोमेटिन की बनी होती है और इसके अंदर Nucleus पाया जाता है। Nucleus के अंदर Nucleus और इसके चारों ओर डबल मेम्ब्रेन पाई जाती है जिसे Nucleus मेम्ब्रेन कहते हैं। इनके मेम्ब्रेन के चारों तरफ छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं, जैसा कि आप देख भी रहे हैं डायग्राम में, जिसे न्यूक्लियर पोर कहते हैं। अब स्टेप बाय स्टेप इन्हीं के थ्रू समझते हैं इसके स्ट्रक्चर को। अगर हम इसकी संरचना की बात करें तो ये केंद्रक जो होता है वो गोलाकार संरचना का होता है। केंद्रक को निम्न चार भागों में बांटा गया है। इस तरह से न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यानी कि केंद्रक कला बाह्य झिल्ली के बारे में देख लेते हैं, जो प्रत्येक केंद्रक होता है यानी कि जो भी केंद्रक होते हैं कि चारों ओर दोहरे परत सतह पाई जाती है, जैसे डायग्राम में भी बताया मैंने। केंद्रक झिल्ली पर छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिसे केंद्रक छिद्र या न्यूक्लियर पोर कहते हैं। आगे समझते हैं नेक्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट देखते हैं, केंद्रक द्रव्य यानी कि Nucleus सैप। केंद्रक में पारदर्शी द्रव्य भरा होता है जिसमें आरएनए, डीएनए, लिपिड्स, प्रोटीन, एंजाइम्स आदि पाए जाते हैं। केंद्रक द्रव्य जो होता है वो अम्लीय प्रकृति का होता है। जो लिक्विड भाग होता है केंद्रक के अंदर वो अम्लीय प्रकृति का होता है। क्रोमेटिन धागे, जैसे कि डायग्राम में देखा ही था हमने। Second point, third point, chromatin material.
केंद्रक में सूत्राकार रचनाएं पाई जाती है, यानी कि धागेनुमा, जिसे क्रोमेटिन धागे कहते हैं। कोशिका विभाजन के समय ये धागे छोटे व मोटे हो जाते हैं। कोशिका विभाजन यानी कि नई कोशिका का बनना ही कोशिका विभाजन कहते हैं। जब एक कोशिका से दूसरी कोशिका का निर्माण होता है, जब ये धागे जो होते हैं क्रोमेटिन, ये छोटे और मोटे हो जाते हैं, इन्हें गुणसूत्रों में परिवर्तन हो जाता है, यानी कि नए क्रोमोसोम में बदल जाते हैं। केंद्रिका यानी कि Nucleus, ये इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट में भी आ जाता है। देखते हैं इसको। प्रत्येक केंद्रक में बड़ी गोलाकार रचना पाई जाती है, पाई जाती है, जैसे डायग्राम में भी देखा था। देखिए, ये देखिए Nucleus. प्रत्येक केंद्रक में गोलाकार बड़ी रचना पाई जाती है, जिसे केंद्रिका यानी कि Nucleus कहते हैं। केंद्रिका के नाभिक में आरएनए पाया जाता है, यानी कि जो Nucleus होता है उसमें आरएनए पाया जाता है। ये आरएनए जो होता है वो राइबोसोम के साथ मिलकर केंद्रिका का निर्माण करते हैं। केंद्रिका में आरएनए का निर्माण हो जाता है, राइबोसोम का निर्माण हो जाता है। केंद्रक का कार्य देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। केंद्रक में गुणसूत्र पाए जाते हैं, जैसे कि आपको पता ही है डीएनए क्रोमोसोम जो होते हैं वो पाए जाते हैं। केंद्रक यहाँ पर Nucleus की बात कर रहे हैं, जो अनुवांशिक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाने का कार्य करते हैं। केंद्रक में डीएनए द्विगुणन यानी कि दो झिल्ली वाला पाया जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा टॉपिक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.